ये शरीर में वो स्थान है जहां से जीवन भून में उतरता है तो ये है ब्रह्मरंद्र अगर भौतिक से परे के आयाम सतत एक लगातार सक्रिय प्रक्रिय बन जाते हैं आप में से कुछ ने शायद अपनी शांभवी में ये महसूस किया होगा कि आपके सिर पर एक एंटिना आ गाया है जो आपको जीवन का एक विशेश नजरिया दे रहा है अगर आपके घर में एक नवजाच शिशु है तो आप देखेंगे कि कपाल का एक विशेश हिस्सा पूरा नहीं बना है क्या आपने ध्यान दिया है तो बच्चे को कोमलता से संभालना होता है वहाँ पर सिर्फ त्वचा होती है कोई हड़ी नहीं होती तो यौगिक शब्दाबली में इस भाग को ब्रहमरंद्र कहते हैं रंद्र का मतलब होता है एक मार्ग जैसे छोटा छेद या सुरंग का मार्ग तो इसे भ्रहमरंद्र कहते हैं तो ये शरीर में वो स्थान है जहां से जीवन भून में उतरता है चूंकि जीवन भून में आ गया है और जीवन अपने विकल्पों को खुला रखता है यानि क्या ये शरीर उसे कायम रखने में सक्षम है या नहीं तो जीवन विकल्प खुले रखता है जीवन प्रक्रिया में इतनी जागरुकता होती है तो ये आखरी मिनिट तक उस चौर दर्वाजे को खुला रखता है वो इसे खुला रखना चाहता है अगर वो अपने अस्तित्व के लिए उस शरीर को उप्योगी नहीं पाता तो वो शरीर को छोड़ देगा और ये शरीर के किसी दूसरे मार्क से नहीं जाना चाहता ये वहीं से जाना चाहता है जहां से आया था एक अच्छा महमान हमेशा सामने के दर्वाजे से अंदर आता है और सामने के दर्वाजे से बाहर जाता है अगर वो सामने के दर्वाजे से आता है और पीछे के दर्वाजे से बाहर जाता है, तो मतलब उसने आपका घर साफ कर दिया है। तो वो उसी दर्वाजे से बाहर जाना चाहता है, तो वो उसे खुला रखता है। आखरी मिनिट तक वो अपना विकल्प बरकरार रखना चाहता है। ऐसे कई मामले हैं, अगर यहां डॉक्टर या प्रस्तुती विशेशग्य हैं, तो आपको पता होगा कि ऐसे तमाम मामले होते हैं, जहां सभी चिकित्सा मापतंडू के अनुसार, भ्रून स्वस्था, सब कुछ ठीक था, पर किसी कारण से एक मृत्त शिशु पैदा हुआ, ब भ्रून में माता-पिता का कर्म हैं, तो हालांकि वो अपने चुनाव से ही आया है, बात पस ये है, 90 प्रतिशद या उससे ज्यादा मौकों पर ये सही होता है, पर जीवन इस बात के प्रतिशचेतन हैं, कि ये कभी-कभी गलत चुनाव कर सकता है, तो यही कारण है कि कर्ब कर्बवती महिला के आसपास एक अलग तरह का वातवरन बनाने के लिए बहुत सी साथधानियां बरती जाती थी, अब हम ये सब छोड़ रहे हैं, आज कर्बवती महिलाएं काम पर जाती हैं, सिनिमा जाती हैं, वे सभी जगा जाती हैं, ऐसी चीज़ें अब नहीं की जाती ह ये सिर्फ इस उमीद से किया जाता था कि आप दोनों से बहतर प्राणी आपके गर्भ में आएं आप जानते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ आप पती-पत्नी हैं, आपके कुछ खास गुण है आप चाहते हैं कि आपका बच्चा बस आपकी तरह नहीं बलकि आपसे उंची गुणवत्ता का हो आपसे भैतर प्राणी आपके गर्भ में आना चाहिए उस वज़े से गर्भा वस्ता के एक खास चरण के बाद एक पती को भी उस महिला को देखने की अनुमती नहीं थी क्यूंकि उसे आराम और खुशाली की एक खास अवस्ता में रखना होता था एक खास तरह के विचारों के साथ एक खास तरह के वादावरण में हर तरह से उसके सिस्टम को खुश रखने की कोशिश होती थी सही तरह की सुगंध, ध्वनिया, मंत्र, भोजन, हर चीज ताकि उसका शरीर एक ऐसी अवस्ता में हो जिससे सही किस्म के प्राणी को निमंत्रन दे शायद आज की दुनिया में इन सब चीजों का सवाली नहीं उड़ता तो अगर कोई प्राणी इस खास भ्रून में प्रवेश करता है और उसके शिशु बनने के दौरान उसे उप्युक्त नहीं पाता तो वो चला जाता है, इसलिए एक द्वार खुला रखा जाता है तो ये ब्रहमरंद्र है और एक दिन जब आप शरीर छोड़ते हैं उस समय भी आप किसी भी मार्ग से जा सकते हैं लेकिन अगर आप ब्रहमरंद्र से जाते हैं तो ये जाने का सबसे अच्छा तरीका है अगर आप सचेतन रूप से शरीर के किसी भी हिस्से से जाते हैं तो ये ठीक है लेकिन अगर आप भ्रह्मरंद्र से जा पाएं तो ये प्रस्थान करने का सबसे अच्छा तरीका है तो चुँकि इस बारे में बहुत सी बाते होती हैं तो इस बारे में किताबे लिखी कई हैं एक बात ये है कि इसकी काफी संभावना है कि हो सकता है कि कोई इनसान अपने सिर के ऊपर या माथे के बीच में चीजों की कलपना करना शुरू करते हैं वे कई चीजों की कलपना करते रहते हैं आपको ये समझने की जरूत है कि आप जहां भी अपने मन को केंदरित करते हैं वहां कुछ हल चल होगी अगर आप चाहें, तो अभी आजमा सकते हैं, अपनी छोटी उंगली को ऐसे रखें, और इसकी नोक पर ध्यान के इंद्रित करें, आप देखेंगे कि एक मिनिट के भीतर वहां कुछ हल चल होगी, शरीर के किसी भी हिस्से पर अगर आप अपना ध्यान के इंद्रित करते हैं, तो आप कुछ हलचल पर गौर करेंगे, तो इसे आपके भीतर हो रही किसी महान प्रक्रिया के रूप में गलत नहीं समझा जाना चाहिए, बेशक थोड़ी शारीरे खलचल यहां-वहां होती रहती है, कभी-कभी ऐसा आपके साथ होता है, आप सो रहे होते हैं, शरीर का इतनाव या दबाव में हैं, तो यह आपके विभिन अंगों में हो सकता है, तो उसे भी गलत लेने की जरूवत नहीं है, मुझे नहीं बता कि मुझे यह कहना चाहिए या नहीं, क्योंकि अगर मैं यह कहता हूँ, तो आप हर तरह की चीजों की कलपना करना शुरू करतेंग जो उनके अनुभव में नहीं है, क्योंकि वो हर तरह की चीजों की कलपना करना शुरू करतेंगे, वैसे भी, अगर आप खुद के साथ ऐसा मत कीजे, यह जरूरी नहीं है, अगर मैं अपना हाथ अपने ब्रहमरंद्र के उपर रखता हूँ, यहां तक की चार फीट उपर अगर आप इसे रखते हैं, तो आप अपने हाथ में एक स्पष्ट भाव महसूस करेंगे, जो हमेशा एक आठ के आकार में होगा, अगर आप अपनी उज्याओं को एक खास तरीके से रखते हैं, तो ऐसा हमेशा होगा, ऐसा हर इंसान के साथ हो सकता है, लेकिन यह भीतर होत यह शरीर से आगे नहीं बढ़ता, क्यूंकि सिस्टम में मौझूद 114 चक्रों में से अंतिम 2 चक्र शरीर के बाहर हैं, अगर भौतिक से परे आयाम सतत, एक लगातार सक्रिय प्रक्रिय बन जाते हैं, आप में से कुछने अपनी शांभवी में कुछ पल के लिए यह महसूस किया होगा, कि आप से परे की कोई चीज सक्रिय हो गई है, तो अगर आपकी भौतिकता से परे एक आयाम, आपके भीतर एक निरंतर सक्रिय प्रक्रिय बन जाता है, तब कुछ समय बाद ये दो चक्र, जो निश्क्रिय और शरीर से बाहर होते हैं, वे सक्रिय हो जाते हैं, अ मतलब आपके सिर पर एक एंटेना हो जाता है, आपने पुलिस एंटेना देखा है, आपको अपने सिर पर एक एंटेना मिल जाता है, जो आपको जीवन का एक खास नजरिया देता है. KTER A divers jej आपके सिर पर एक एंटेना मिल जाता है, जा देखा है, आपको जीवन का एंटेना है, आपको जीवन है, जापके सिर खास नजरिया आपको जीवन का भा जाता है, एक जाता है.